तो आज में आपको साथ शेयर कहा रही हूंकि कितने टाइप के इंजेक्शन होते हैं इंजेक्शन के टेक्निक क्या क्या रहती है तो आप लोग सब पूरी डिटेल में डिस्कूस करूंगी राइट तो सबसे पहले इसमें आप देख रहे हैं जो फूस्ट इंजेक्शन है जा 90 degree की एंगल में दिया जा रहा है यह muscles में लगा जाता है then इसके बाद जो second है subcutaneous है जो की 45 degree की एंगल में दिया जाता है और यह दिया जाता है subcutaneous tissues के अंदा राइट थर्ड आता है intravenous जो की 25 degree की एंगल में दिया जाता है जो की वेन डार्मिस में दिया जाता है इसके बाद जो फोर्थ आता है इंटर्डर्मर रई। यह इसके एंगल दिया है जो इं्जेक्शन की टक्निक हैं भो कैसी दीनही तो आपको मैं सेकंट चार्ट इखाती हूं को सेकंड चार्ट में आप देखनें इंट्रमस्क जो कि 90 डिग्री में दिया जा जा रहा है निक्स सब्सक्राइब जो कि 45 डिग्री के एंगल में यानि कि आपको थोड़ ऐसा जूर नीडल है वो थोड़ ऐसा स्लाइड करना है ठीक है और इसके बनेक से इंट्रमस्क तो इसमें आपको बता रहें कि आपको एंगिल कि से एंगल को देना है और कि इतने डिग्री के एंगल में लगाना है राइट सबसे पहले हम लोग जानेंगे जो वेक्षींं एंच्टे लगाने में मउटिव रहता है वो क्यार रहता है जारी है पीचेंड हुड में एक नीडल के थ्रू से मेडिरीन इंजक्ट की जाती है ठीक है जो इसमें तरही हो बिली है हाई इसमें और हम बात करेंगी जो ना कमा कितना टाइब तकी ही होती है मैं बात करेंगे जो को टेनिस इंजेक्शन इसका लगाने का तरीका कि है वो भी मैं आप लोक्सा शेयर करूंगी सबसे पहले हम इसमें बेसिक देखेंगे इस इंजेक्शन से मैडिसन को और जो स्किन है और मसल्स के पीच में टिश्यू में दिया जाता है इसके लिए एक हलके सी मतले पेन होती है ठीक है और इसे दी जाने वाली मैडिसन बोड़ी में धीरे धीरे मतलब बोड़ी में जाती है और इंसुलीन का जो इंजेक्शन अब वो भी इसी तरीके से दिया जाता है नेक से इंट्रमस्कुलर इंजेक्शन इस जो इंजेक्शन से मैडिसन को बोड़ी के अंदर डीपल के अंदर गहराई तक जह सके इस इंजेक्शन का में जो मोटिव होता है कि मैडिसन को ऐसी माशपी या कि मसल्स में दिया जाता है जिसमें बहुत सारी बलड वैसलस होती है और ताकि मैडिसन जल से जल बलड में मतलग कि पहुंच सके राइड इसका निक्स है इंट्राडर्मल injection इस injection से medicine को skin की second जो लेयर में दिया जाता है इस layer को dermis कहते हैं इसके तुम से कई सारेlingen जिए सिफ के जो वेक्सिन वह भी दिये जाते हैं जैसे कि allergy का बता भी लगा जाता है इससे next इस blond Kalis comment इस injection को direct veins में लगाया जाता है ताकि medicine फोरन blood में जाकर मिल सके और जल्दी से असर हो सके तो आज हमने बात क्या है कि injection की जो टेक्णिक है वो लगाने का क्या तरीक है और कितने types के injection होते हैं तो वहीं मैंने आप लोग सब्सक्राइब किया अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लेज इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और थैंकि फूर बच्क मैं वीडियो